Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. Friends, आपका एक बार फिर से इस नए वीडियो पे स्वागत है, क्योंकि एक लेक्चर हमारा अभी छः बजे जो हमारी क्लास हुई Reasoning की, तो मैं आपको बता दूं हम ट्राई करेंगे कि डेली बेसिस पे आपको दो क्लासेस ज़रूर प्रोवाइड करें। दो क्लासेस से क्या होगा, आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी। आप अपने पूरा दिन, अगर मेरी बात सुनिएगा, अगर आप सुबह दस बजे से लेके भी शाम को चार बजे तक स्टडी करते हो, दो घंटे चलो रेस्ट, छः बजे आपकी यूट्यूब पे क्लास होगी, रात को नौ बजे फिर से आपकी क्लास होगी, तो आप छः से सात घंटे अगर पूरा दिन पढ़ रहे हो तो आपके लिए सफिशेंट है, ठीक है। रात को भी दो घंटे अगर लगा लो तो यानी कि पूरे दिन के अगर मैं छः से सात घंटे भी आप पढ़ रहे हो तो आपके लिए सफिशेंट है। बट स्मार्ट स्टडी आपकी होनी चाहिए, स्मार्ट वर्क होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि किताबी कीड़ा बन जाना है, ऐसा नहीं, स्मार्ट वर्क करना है क्योंकि आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम है। आपने चीज़ों को रटना नहीं है, अपने दिमाग में बिठानी है, सेट करनी है, इमेजेस बना के, ट्रिक्स बना के, ठीक है। इस वीडियो में क्या करेंगे, इस वीडियो में करेंगे हम ज्योग्राफी। ज्योग्राफी ओवरऑल ज्योग्राफी नहीं करेंगे, जो VLW के एग्जाम के रिलेटेड है और FA के एग्जाम में मेंशन की, जैसे लेक्स होगी, political and physical division of India होगी और क्लाइमेट क्रॉप्स वगैरह होगी। इस तरह से जो ज्योग्राफी आपके सिलेबस में मेंशन है उन्हीं पे हम फोकस करेंगे, एक्स्ट्रा चीज़ों को हम यहाँ पे नहीं लेके आए हैं। तो चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन ज़रूर कीजिएगा और अपना प्यार ज़रूर दिखाइएगा गाइस, क्योंकि इसी तरह के, क्योंकि आपके प्यार पे ही हमारी क्लासेस आगे के डिपेंड रहने वाली हैं, अदरवाइज़ हम क्लासेस को नहीं यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर नहीं तो पर डे आपकी सिर्फ एक ही क्लास होगी, वो होगी रात को नौ बजे। तो अगर आपका प्यार अच्छा रहा तो शाम को भी आपको क्लास हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। सिर्फ आपने अपने इस वीडियो को शेयर करना है, बाकी आपको कोई कॉस्ट पे नहीं करनी है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहता है कि eastern coastal plain is known as, eastern coastal plain is known as, क्या उस प्लेन को नाम बोला जाता है? ये आ गया हमारा इंडिया, ये वेस्ट साइड आ गई, ये ईस्ट साइड आ गई। ये कोस्टल जो प्लेन रहता है इसको हम किस नाम से जानते हैं? एग्जामिनर साहब साहब आपसे ये पूछ रहे हैं, तो आप क्या बताओगे? क्या उसको कोंकण कोस्टल प्लेन बोलोगे, गुजरात प्लेन्स बोलोगे, कोरमंडल कोस्ट बोलोगे, मालबर बोलोगे? तो इसको बोलेंगे हम कोरमंडल कोस्ट, क्या ठीक है, क्योंकि जो हमारा ईस्ट वाली साइड है उसको हम बोलते हैं कोरमंडल कोस्ट बोलते हैं, ठीक है। यहाँ तक ये पॉइंट क्लियर हो गया गाइस आप सभी को, ठीक है। अब ये जो कोरमंडल कोस्ट अगर मैं बात करूँ तो ये इसकी फॉल्स, यहाँ पे सही नहीं आया यार, इसकी बात करूँ फॉल्स, फॉल्स दीवी, फॉल्स दीवी एक पॉइंट है, कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में। फॉल्स दीवी पॉइंट से लेके टू कैप कैमोरिन तक का, कोमोरिन तक, तमिलनाडु में कोमोरिन, ठीक है, इसको बोलते हैं हम Coromandel coast, Coromandel coast, sorry Coromandel नहीं, कोरमंडल कोस्ट बोलते हैं, ठीक है। फॉल्स देवी अगर आपको पूछे, फॉल्स देवी एक टेंपल है, मैं आपको देवी, देवी नहीं सॉरी, फॉल्स देवी पॉइंट जो है आंध्र प्रदेश में है। ये छोटे छोटे पॉइंट्स अगर आपको नहीं पता, आप इनको एक बुक पे, सॉरी नोटबुक पे नोट कर दीजिएगा, वन लाइनर फॉर्म में, ठीक है। फॉल्स देवी एक पॉइंट है आंध्र प्रदेश में, यहाँ से लेके कैप कोमोरिन तक जो है कोरमंडल कोस्ट को फैला हुआ है, ठीक है, ये कह सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। अब इनके बारे में अगर मैं बात कर लूँ तो ये कोंकण, ये गुजरात, ये जो मालबार कोस्ट है, ठीक है, ये जो Konkan coastal plain, Gujarat plain, Malabar coast, ये वेस्टर्न कोस्ट है। कौन से कोस्ट है? ये वेस्टर्न कोस्ट है, ठीक है, इनके बारे में आप वाकिफ होंगे। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलूँगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। छोटी छोटी चीज़ें भी यहाँ पे आपको सिखाई जाएंगी ताकि आप एग्जाम में चीज़ों को टैकल कर सको, क्योंकि हर चीज़ को इतना वो करना, लिखना या फिर मुश्किल होता है। इस क्वेश्चन का सभी बच्चे आंसर करेंगे, जल्दी से इसका आंसर करो। What is the name of India southern tip? Southern tip का नाम क्या है इंडिया की, क्या बताओगे? बच्चे कंफ्यूज हो चुके होंगे, कुछ बच्चे कन्याकुमारी या फिर इंदिरा पॉइंट, क्या बताओगे इसका आंसर, जल्दी से बताओ। तो जिन बच्चों ने ऑप्शन सी मार्क किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है, Indira point is the right option. Indira point कहाँ पे है? इंदिरा पॉइंट सर आपका है ग्रेट निकोबार में। ग्रेट निकोबार क्या है? ये एक डिस्ट्रिक्ट है अंडमान निकोबार की, ग्रेट निकोबार में, ठीक है, याद रखना। साउथर्न पॉइंट कौन सा है? ग्रेट निकोबार। तो सर कन्याकुमारी क्या है? एक बच्चे ने पहले भी पूछा था हमसे कन्याकुमारी। आज हम यहाँ पे आपका एक एक डाउट करेंगे क्लियर। अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि साउथर्न मोस्ट टिप इंडिया की, इंडिया की मेनलैंड की, कौन सी मेनलैंड की, तो क्या बोलोगे? कन्याकुमारी। यहाँ पे मेनलैंड था ही नहीं तो आप इंदिरा पॉइंट बोलोगे। मेनलैंड होता अगर पूछा होगा what is the name of the India mainland southern tip, तो आप बोलोगे कन्याकुमारी, ठीक है। मेनलैंड याद रखना, मेनलैंड, इस चीज़ को दिमाग में बिठा लो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये चीज़। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, अगर मैं इंदिरा पॉइंट का अगर दूसरे नाम की बात करूँ तो उसको बोलते हैं हम पाइक, पाइक मैलियन। अगर मैं एक ही इंदिरा पॉइंट पे क्वेश्चन बनाऊंगा तो चार से पांच क्वेश्चन मेरे बन जाएंगे। तो एक ही क्वेश्चन में हम इन छोटी छोटी चीज़ों को डिस्कशन करेंगे ताकि आपको चीज़ें क्लियर हो जाएं, ठीक है। पाइगमैलियन, पाइगमैलियन पॉइंट हम बोलते हैं किसको? इंदिरा पॉइंट को। याद रखना ग्रेट निकोबार में, ये ग्रेट निकोबार एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे आपका एलोकेट करता है, ठीक है। ये दो चीज़ें आपने दिमाग में रखनी है। तो तीसरी चीज़ साउथर्न टिप, मेनलैंड कौन सी? कन्याकुमारी। क्लियर हो गया, आगे बढ़े। चलिए अब बोलता है कि इंडिया जो सब कॉन्टिनेंट है वाज मेनली पार्ट ऑफ, किसका सब पार्ट है?
तो ये जुरासिक लैंड का है, अंगरा लैंड का है, आर्यावर्त का लैंड है या गनवांडा लैंड का है, ठीक है। तो ये है गोंडवाना लैंड का, गोंडवाना, गनवाना नहीं, गोंडवाना लैंड का। ये किस तरह से है दोस्तों, काफ़ी टाइम पहले, कुछ साल, कुछ कुछ हज़ारों साल पहले की बात है, जब ये जो आप देखते हो ना कॉन्टिनेंट, अजीब ये मेरे से अच्छे से नहीं बन रहे हैं, ये एक ही प्लेट पे होते थे, यानी कि ये एक ही ऐसे जुड़े हुए थे। अब आप देखोगे अफ्रीका का अलग से है, एशिया का अलग से है, अंटार्कटिका कहीं चला गया, ऑस्ट्रेलिया कहीं चला गया, ठीक है ना, इस तरह से अलग अलग कॉन्टिनेंट बन चुके हैं। तो एक टाइम पे क्या था कि अलग ही थे, ठीक है। तो वहाँ पे क्या हुआ, इनका मतलब कि जो ये चीज़ थी, कॉन्टिनेंट थे, इसको हम बोलते थे पूरे को कॉन्टिनेंट को, इस पूरे पोर्शन को हम बोलते थे पेंजिया, पेंजिया पोर्शन बोलते थे। क्या बोलते थे? पेंजिया पोर्शन इसको बोलते थे। फिर ये डिवाइड हो गया, फिर क्या हो गया, डिवाइड हो गया। डिवाइड होने के बाद क्या हुआ, दो पार्ट में बट गया, लाउरेशिया, और जो एशिया जो पोर्शन है ना वो आपका लॉरेशिया में ही आता है, ठीक है। ये बात बताऊं, फिर हमारा इंडिया है जो गोंडवाना में क्यों आता है, ये भी चीज़ मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करूँ। गोंडवाना लैंड पे दोस्तों क्या हुआ, ये डिवाइड हो गया, यानी कि ये ऊपर वाला पोर्शन थोड़ा ऊपर हो गया, ये नीचे हो गया। पर जो हमारा एशिया का पोर्शन था, हमारा इंडिया, मतलब कि जो हमारा इंडिया है वो इस पोर्शन में आता है गोंडवाना लैंड में, पर आता तो हम एशिया कॉन्टिनेंट में गिने जाते हैं, पर इंडिया जो सब कॉन्टिनेंट जो पार्ट है वो गोंडवाना लैंड का पार्ट है, ठीक है। ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, लॉरेशिया में और गोंडवाना लैंड में। क्या हो गया, पेंजिया, जो पहले एक था। अब क्या होता है कि ये जो प्लेटें हैं, अब आपने देखा कि ये हमारा मान लो कि ये इंडिया है, ठीक है, हिमालय जो है, बोलते हैं ना हिमालय जो अभी भी यंग माउंटेन, क्योंकि क्या हो रहा है कि जब इन प्लेट्स पे टेक्टोनिक, जिन प्लेट्स पे दबाव पड़ रहा है, जब इसका दबाव पड़ता है तो ये ऐसे इकट्ठी होती जाती है, इकट्ठी होती जाती है, मतलब कि एक से दबाव पड़ेगा तो ऐसे ऐसे इस बढ़ती चलेंगी ना ऊपर की। इसी तरह से हिमालयस जो हैं कहीं जिनकी बोला जाता है कि अगर कुछ टाइम के बाद मतलब उनको मेज़र किया जाता है तो उनकी जो सेंटीमीटर में बदलाव, यानी सेंटीमीटर में हमें वहाँ पे बदलाव देखने को मिलते हैं कि उनकी हाइट इंक्रीज़ हो रही है। तो यही एक वजह है, ऐसा नहीं है जो पहाड़ हैं वो ग्रोथ कर रहे हैं, नहीं, ये दबाव पड़ रहा है हमारी टेक्टोनिक प्लेट पे, इसलिए उनको यंग माउंटेन भी हम बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, कुछ बच्चे बोर हो रहे होंगे। Which of the following nations are connected with the Palk Strait? Palk Strait के साथ कौन सा नेशन कनेक्ट करता है, ठीक है, पाक स्ट्रेट के साथ कौन सा नेशन कनेक्ट होता है, जल्दी से बताइएगा। पाक स्ट्रेट जो है वो इंडिया और श्रीलंका के बीच में, ठीक है, इंडिया और श्रीलंका के बीच में, ठीक है। और ये आ, क्या वो लोकेशन क्या है इनकी, इंडिया और श्रीलंका। बट ये ज्वाइन किस किस को करती हैं, ज्वाइन किस किस को करती हैं, ये भी याद रखना। पाक वे को and Bay of Bengal को। पाक बे को बे ऑफ बंगाल को ये ज्वाइन करता है कौन? पाक स्टेट। याद रखना, पाक बे को पाक बे, बे ऑफ बंगाल से कौन ज्वाइन करता है? तो करता है कौन? पाक स्टेट। ये कहाँ पे है लोकेशन? इंडिया और श्रीलंका के बीच में। ठीक है दोस्तों, मैं छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है हमारे पास, थोड़े से ही क्वेश्चन हैं। थोड़े से क्वेश्चन क्यों हैं? क्योंकि चीज़ों को हमने थोड़ा डिटेल में जानना है। अभी ऐसे पूछ रहा है कि ये क्वेश्चन JKSSB ने एक बार क्वेश्चन पूछा भी गया है यूनियन सुपरवाइजर के एग्जाम में। Name the India permanent research stations in southern hemisphere Antarctica में, उसको बोलते हैं हम दक्षिण गंगोत्री। एक दो और भी है पर मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा यही है दक्षिण गंगोत्री। इसके बारे में ज़्यादा नहीं है। अंटार्कटिका के बारे में आप जानते ही हो, अंटार्कटिका एक जहाँ पे 98% जहाँ पे आइसी रहती है, तो छः महीने का वहाँ पे आज भी दिन और रात होती है। ठीक है, अभी इस टाइम अगर मैं बात करूँ, इस टाइम वहाँ पे दिन हो चुका है, यानी कि सितंबर मंथ से लेके आपका जो मार्च तक रहेगा, छः महीने का दिन होता है वहाँ पे आज भी, और छः महीने की रात होती है सितंबर से लेके। और जब जून जुलाई की यहाँ पे गर्मी होती है ना, तो वहाँ पे अंधेरा होता है छः महीने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, which state is the protectorate of India? Protectorate किस स्टेट को इंडिया की बोला जाता है? प्रोटेक्टोरेट का मतलब होता है जो कि प्रोटेक्टर के जो रिस्पॉन्सिबल रहती है हमारी डिफेंस के लिए, एक्सटर्नल अफेयर्स के लिए, एक्सटर्नल अफेयर्स वगैरह के लिए और कम्युनिकेशन के लिए, तो वो है हमारी सिक्किम स्टेट। सिक्किम की अगर मैं बात करूँ, गंगोट, गंगोट जो उसकी कैपिटल है। ठीक है, ये होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, which group of which group of the following state share the boundary with Nagaland? Nagaland के साथ कौन कौन सी स्टेट जो बाउंड्री शेयर करती है? नागालैंड के साथ बाउंड्री जो करता है असम करता है, दूसरा करता है अरुणाचल प्रदेश करता है और मणिपुर करता है। तो बीच में आ गया आपका ये नागालैंड। ठीक है, इस पोर्शन से आता है, sorry north west north east side वाली साइड आपका आंध्र प्रदेश आता है। ठीक है, तो किस ऑप्शन में दिख रहा है? मिजोरम से आपने बोला मणिपुर, मणिपुर, मिजोरम नहीं आएगा, Manipur, option B is the right option. ठीक है, ये तीन कंट्री हैं जो कि बॉर्डर शेयर करती हैं। अब यहाँ पे बोल रहा है कि which of the following state does not share the boundary with Myanmar. Myanmar के साथ कौन सी कंट्री, सॉरी कौन सी स्टेट्स हैं जो इंडिया की बॉर्डर शेयर नहीं करती हैं? अरुणा मामी, अरुणा मामी, ठीक है, अरुणा मामी मणिपुर भी करेगी और मिजोरम भी करेगी और अरुणाचल प्रदेश भी करेगी। मामी, अरुणा मामी, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश भी करेगी, असम नहीं करेगी। तो A option is the right option. ये ट्रिक है म्यांमार की बाउंड्री के साथ।
Where is Lakshadweep located? Lakshadweep अब कहाँ पे लोकेटेड है? लक्षद्वीप जो आइलैंड है ये आपका अरबियन सी में लोकेटेड है। और अगर आपसे पूछा जाए कि लक्षद्वीप जो आपको बता दूँ ये सबसे छोटी यूनियन टेरिटरी है हमारी, तो सबसे अगर सबसे बड़ी एरिया वाइज देखा जाए तो लद्दाख जो है हमारी सबसे बड़ी यूनियन टेरिटरी है एरिया वाइज। और अगर यहाँ पे हम बात करें कि लक्षद्वीप में कितने आइलैंड हैं तो वो हैं आपके थर्टी सिक्स आइलैंड्स, ठीक है, याद रखना। और उसके बाद अरबियन सी में इसकी लोकेशन है, बस इतना सही इसके बारे में। बाकी का लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। अंडमान और Nicobar island are separately by which of the following channel? किसके चैनल के थ्रू होते हैं? तो वो होते हैं टेन डिग्री चैनल के बारे में। अब थोड़ा बहुत चैनल के बारे में हम बात कर लेते हैं और भी चैनल के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे चैनल के बारे में बात करेंगे। मैंने बोला कि टेन डिग्री जो चैनल है वो सेपरेट करता है अंडमान आइलैंड्स और निकोबार को एक ईच अदर से इन बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। उसके बाद नाइन डिग्री अगर चैनल की बात करूँ तो नाइन डिग्री चैनल क्या कहता है? नाइन डिग्री चैनल कहता है कि वो करेगा मिनिकॉय को, मिनिकॉय को सेपरेट करेगा किससे? लक्षद्वीप से, लक्षद्वीप से, ठीक है। और एट डिग्री जो चैनल है वो क्या करेगा? वो करेगा आपका, अ, मिनिकॉय को, मिनिकॉय और मालदीव्स के बीच में आते हैं, मालदीव्स के बीच में, ठीक है। मिनिकॉय की जगह हो सकता है आपका लक्षद्वीप हो, क्योंकि मैं इसका मैं आपको दिखा दूँ। एक होता है eleven degree channel. Eleven degree channel जो है वो सेपरेट करता है, यानी कि डिवाइड करता है किसको? एम एन डी, सेपरेट नहीं करता, डिवाइड करता है M N D V and Cannanore, ये दो आइलैंड है, इनके नाम याद रखना, ठीक है। एम एन डी वी और Cannanore, eleven degree, eight degree, nine degree. Previous में मैंने आपको करवाया टेन डिग्री चैनल, ठीक है दोस्तों। कैसा लगा आज का लेक्चर जल्दी से बताएं, सभी बच्चे जल्दी से बताएंगे कि आज का लेक्चर कैसा लगा है, ठीक है। अब आपने मुझे क्वेश्चन में बताना है, क्वेश्चन में आपने मुझे ये बताना है कि which part of, of India, India is driest part, dry part कौन सा है इंडिया में, सबसे सूखा देश पार्ट, पार्ट बताना है, स्टेट नहीं बतानी है, स्टेट के बारे में बता सकते हो, ठीक है। Which part of India is driest, जैसे बेस्ट प्लेस है मैग म्यांमार, मैसनमन, मैसनरम, ठीक है, कुछ इस तरह से नाम है, ठीक है। तो इस वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं, फिर मिलेंगे हम कल नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.
कोई नया अपडेट होगा JKSSB की तरफ से हम आपको ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो कि नोट करना ज़रूरी होती हैं। दस क्वेश्चन में सर बोलोगे कि आप पंद्रह मिनट लगा दिए सर आपने, तो ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो देखिए छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, क्या पता पूछ लीजिए इंदिरा नाम, इंदिरा पॉइंट का अनदर नेम क्या है, ठीक है ना। इस तरह से छोटी छोटी चीज़ें शेयर करना ज़रूरी होती हैं। सो ओके गाइस, अपना प्यार दिखाते रहिए तो आपको लेक्चर मिलते चलेंगे।